नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के ऑडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम ये वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से ये जो लेडीज़ है उसको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा Itching हो रही है, उनको खुजली हो रही है। उसी तरह से ये एक और वीडियो में देखें तो ये जो महिला है उनको भी शरीर के अलग अलग पार्ट पे बार बार जो है उनको Itching हो रही है। तो ये जो प्रॉब्लम है वो सभी को होता है कि जिनके कारण आपको बार बार जो है वो Itching करने का मन होता है और Itching जो है वो आपके काफ़ी ज़्यादा धीरे धीरे बढ़ने लगती है। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी पांच दवाइयों के बारे में हम आज के वीडियो लेक्चर में सीखेंगे और जानेंगे कि उनका डोज वगैरह क्या रहता है, कैसे उनको यूज़ करनी होती है। तो 5 BEST Itching medicine के बारे में आज के वीडियो लेक्चर में हम समझेंगे और जानेंगे कि उनको कैसे यूज़ करना है और उनके साइड इफ़ेक्ट्स भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बेसिक समझ लेते हैं Itching का। Itching यानी कि उसको हम खुजली कहते हैं। तो खुजली करने का मन तब होता है कि जब आपका जो ब्रेन है वो ऐसा सिग्नल भेजता है आपके बॉडी को, और स्पेशली जहाँ पे ये सिग्नल जो है वो भेजे जाते हैं वहाँ पे आपको मन होता है कि वहाँ की जो स्किन है उसको आप स्क्रैच करें, और ये जो स्क्रैच है उसका लोकेशन भी बार बार चेंज होने लगता है कि मान लो कि अभी आपको यहाँ पे Itching हो रही है तो थोड़ी देर बाद आपको दूसरे हाथ पे Itching होने लगेगी, या फिर यहाँ पे बैक साइड आपको पीछे की साइड भी Itching होने लगेगी। तो ये जो प्रॉब्लम है उसके कारण जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करता है और उसके कारण स्किन के ऊपर भी कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कि स्किन के ऊपर Itching करने के बाद रेडनेस हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो पोर्शन है वहाँ पे आपको रेडनेस दिखाई देने लगेगी। फिर स्किन के ऊपर इस तरह से रैशेस बनने लगते हैं, आपकी स्किन ड्राई हो जाती है और वहाँ पे क्रैक्स वगैरह जो है वो देखने को मिलते हैं। और इसके कारण क्या होता है कि स्किन की जो सरफेस होती है उसके ऊपर हमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो इरिटेशन जो है वो हम फील करते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने वाली बहुत अच्छी पांच दवाइयों के बारे में हम यहाँ पे सीखेंगे। बट उसके पहले यहाँ पे एक छोटा सी एड ब्रेक लेते हो और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे हम यहाँ पे आप Itching के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे ही बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है, उनकी दवाइयों के बारे में सीखना है, उनका उपचार कैसे होता है। तो हमने उसके लिए एक बहुत अच्छी बुक बनाई है कि जिसका नाम है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, बीमारियां और उनका उपचार। तो ये बुक को आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए ये वाले नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं 5 BEST मेडिकेशन में पहला जो ऑप्शन है वो है एविल का। तो जब भी आ, किसी पर्सन को ये टाइप के प्रॉब्लम्स होने लगते हैं तो सबसे पहले उसको प्रिस्क्राइब की जाती है एंटीहिस्टामाइन medicine, और उसमें भी एविल की जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट रहता है फिनाइरेमाइन मैलेट।
तो ये एक फर्स्ट चॉइस बनती है ट्रीटमेंट के लिए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है वो सनोफी की है, एविल जो है वो प्रोडक्ट का ब्रांड नेम है और जो सॉल्ट कंटेंट है उसका फिनाइरामाइन मेलेट है कि जिसके डोज की हम बात करें तो 25 से लेकर 50 M G orally per day के हिसाब से लिया जाता है और ये एक popular anti allergic and anti histamine medication है। तो लेने का तरीका क्या है इसका, तो अगर आप ट्वेंटी फाइव एम जी वाली ये टैबलेट यूज़ कर रहे हैं तो उसको दिन में एक या फिर दिन में दो बार जो है वो ले सकते हैं, पर मैक्सिमम उसका डोज रहेगा 50 एम जी जितना, उससे ज़्यादा डोज में आप उसको यूज़ ना करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारी बुक है उसके ये पिक आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि जैसे ये एक डिसीज दिखाई गई है सिस्टाइटिस, ब्लेडर का इन्फेक्शन, तो उसका इंट्रोडक्शन यहाँ पे हो गया, फिर कोजेस, सिम्टम, फिर इसके पीछे के पेज में आप देखोगे तो उसका डायग्नोसिस रहेगा, ट्रीटमेंट, medicine ऑप्शन रहेंगे। जैसे इस तरह से medicine के पिक, उनके डोज वगैरह डिटेल में आपको यहाँ पे ये बुक के अंदर मिल जाएगा। तो ये बुक को ज़रूर से ऑर्डर करें और ऑर्डर करने के लिए ये दिए गए नंबर पे आप हमें ज़रूर से व्हाट्सअप करें। दूसरा ऑप्शन हम देखिए तो सेट्रिजिन या फिर लीवोसेट्रिजिन का रहता है। तो ये भी एक पॉपुलर एंटीहिस्टामाइन मेडिकेशन है और उनका डोज रहता है पाँच एम जी में आप अगर आप यूज़ करते हैं तो पाँच एम जी आप दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं और दस एम जी में यूज़ किया जाता है तो दस एम जी सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार लेनी है। तो ये वाला दस एम जी वाला आप देखो तो उसका रहेगा डोज इस तरह से वन ओ डी, और अगर फाइव एम जी में यूज़ करते तो वन बी डी, उस तरह से ये जो मेडिकेशन है वो प्रिस्क्राइब की जा सकती है। तीसरा ऑप्शन बनता है यहाँ पे वो है मॉन्टेल्यूकास्ट एंड लिवोसेट्रिजिन का। तो मॉन्टेल्यूकास्ट क्या है, तो ये एक ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट मेडिकेशन है कि जो हिस्टामाइन केमिकल को शरीर में धीरे धीरे कम करती है, जिसके कारण जो Itching के जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो सॉल्व होने लगते हैं। और जो लिवोसेट्रिजिन की हम बात करें तो वो एच वन रिसेप्टर को ब्लॉक करके अपना काम करती है, वो भी एक पॉपुलर एंटीहिस्टामाइन है और दोनों के कॉम्बिनेशन से ये जो Itching का जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाता है। डोज की बात करें तो 10 एम जी ओ डी रहेगा, यानी कि ये जो टैबलेट है वो वन ओ डी के तौर पे खासकर जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। और यूज़ हम देखें तो जैसे एलर्जी के कारण होने वाले जो प्रॉब्लम्स है कि जो स्किन के ऊपर हमें खुजली होती है, Itching होती है, वो एक टाइप की स्किन एलर्जी के सिम्टम है, तो ये प्रॉब्लम ये टैबलेट से ठीक होता है। चौथा ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास बनता है वो है फैक्सोफिनाडिन का। तो फैक्सोफिनाडिन की हम बात करें तो वो भी एक पॉपुलर एंटीहिस्टामाइन है जिसका डोज रहता है वन एंड ट्वेंटी से one eighty M G orally per day. तो इसके दो वर्जन आते हैं, एक वन ट्वेंटी एम जी की टैबलेट्स आती है, तो ये टैबलेट आप यूज़ करते तो भी उसको वन ओ डी के तौर पे यूज़ करें, बिकॉज मान लो कि कोई पर्सन उसकी ये दो टैबलेट खाता है तो टोटल डोज हो जाएगा 240 mg कि जो 180 mg से काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही टैबलेट जो है वो उसकी आप यूज़ करें। तो अर्टिकेरिया, एलर्जिक राइनाइटिस के जो सिम्टम्स है उसमें भी ये टैबलेट जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। पांचवा ऑप्शन हमारे पास बनता है वो है बिलास्टिन का। तो बिलास्टिन भी एक हिस्टेमाइन ड्रग है, एंटी हिस्टेमाइन, की जो हिस्टेमाइन रिसेप्टर को ब्लॉक करके जो है वो अपना काम करती है। तो स्पेशली जो स्नीजिंग वगैरह होती है, Itching होती है, नाक से पानी आना, आंखों में से पानी आना जैसे जो सिम्टम्स होते हैं, और कई बार Itching भी काफ़ी बढ़ जाती है, जिसमें ये बिलास्टिन जो है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा जो है वो हेल्प करता है। तो बिलास्टिन के डोज की हम बात करें तो 20 mg पर डे के हिसाब से ही उसको यूज़ किया जाता है। उससे हायर डोज में लेने से साइड इफेक्ट्स जो है वो बढ़ सकती है। अब हम पांच बेस्ट लोशन की भी बात करें कि अगर आपको टैबलेट से ठीक नहीं हो रहा तो आप लोशन भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि कैलेड्रिल का जो लोशन आता है ये सबसे पहला ऑप्शन बनेगा आपके लिए। दूसरा ऑप्शन हम देखें तो कैलोमाइन का जो लोशन आता है वो रहेगा। तीसरा हम देखें तो वो है यूसेरिन करके जो आती है प्रोडक्ट, ये आपके लिए थर्ड ऑप्शन है लोशन और क्रीम्स के अंदर। चौथा ऑप्शन बनता है लैक्टोकैलेमाइन का, और पांचवा जो ऑप्शन है बच्चों के लिए रहेगा कि जो सूथिंग कैलेमाइन बेबी लोशन का ऑप्शन रहेगा, तो ये रहेगा। और अब उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में हम देखिए तो उसके कारण आपको नींद आ सकती है, उबासी लेना, ड्राई माउथ हो जाता है, नाक से कई बार नाक में भी आपको ड्राइनेस फील होती है, थ्रोट में ड्राइनेस फील होती है, सर्द रहता है, पेट में दर्द जैसा होना, नींद डिस्टर्ब हो जाना, कॉन्स्टिपेशन जैसा आप फील करते हैं। तो ये कुछ मेजर साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो देखने को मिलती है। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे क्लिक करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। So good luck and all the best.